हमारे देश में औरोतों पर हो रहे अत्याचारों को देखते हुए भारत सरकार उनकी सुरक्षा के लिए कई योजना निकालती रहती है आज कल किसी भी तरह की खबर हो पॉजिटिव या निगेटिव सब कुछ सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो जाता है महिला और लड़कियों से जुरी यौन उत्पिरन जैसी अन वीडियो जब तेजी से सोशल मीडिया पर वाइरल होती है तब इस वीडियो को देखने के बाद प्रशाशन सकती में आती है ऐसी ही घटना को देखकर सरकार ने महिलाओं के लिए कई तरह के एप उनकी सुरक्षा के लिए बनाए है जिनकी मदद से कोई भी उस एप के सहारे उस घटना की सूचना उसी वक्त प्रशाशन को दे सकता है जैसे की सेफ्टी पिन, रक्षा विमन सेफ्टी अलर्ट, हिम्मत, विमन सेफ्टी, स्मार्ट 24x7, शेक्टू सेफ्टी, बी सेफ्ट जैसी कई एंड्रोइड एप है इसके बावजूद सरकार ने प्रयोग के तौर पर एक और मोबाइल एंड्रोइड एप लॉंच किया है और उस एप का नाम है बंधन तोड एप इस एप की खासियत यह है कि यह ग्रामीर छेत की महिलाओं के लिए बनाया गया है यह एप सिर्फ यौन उत्पिरन से जुरी समस्याओं के लिए नहीं बलकि दहेज, बालविवा, घरेलू हिंसा और लैंगिक असमानता के मुद्दे पर लोगों को जागरुक करता है सरकार को पूरी उमीद है ग्रामीन छेत्र की महिला इस एप की मदद से अपनी चुप्पी जरूर तोड़ेंगी यह एप हिंदी में है और इसे डाउनलोड करना और चलाना बेहत आसान है युनाइटे नेशन पॉपुलेशन फंड ने बधुवार को पतना में अधिकारिक तौर पर जेंडर अलायंस के सयोग से तयार इस एप को लॉंच किया है लाइफ सिटीज के लिए इशानी प्रियम की रिपोर्ट